नहीं, आज हमने उनका वक्तव्य सुना, भाषण सुना और उन्होंने Darbhanga AIIMS के बारे में जिक्र किया कि उन्होंने खुलवाने का काम किया है Darbhanga AIIMS। ये सरासर झूठ है और हम तो प्रधानमंत्री जी से आग्रह करते हैं कि कम से कम जानकारी ले करके कोई चीज़ बात क्या करें। आप इस देश के प्रधानमंत्री हैं और आपको झूठ जो है बोलना ये शोभा जो है नहीं देता है। और जिस तरीके का ये सफ़ेद झूठ है, और आपको भी पता है कि दरभंगा में अभी तक कोई एम्स नहीं खुला है। हालांकि माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के प्रयास से ये तय हुआ कि दरभंगा जो है में ही एम्स जो है वो बनेगी, जिसको लेकर के हमारे राज्य सरकार ने जो है हमारे स्वास्थ्य मंत्री बनने के बाद ही लगभग एक सौ इक्यावन एकड़ भूमि जो है हम लोगों ने निःशुल्क कैबिनेट से पास कर करके एम्स दरभंगा के लिए दिया था, और जिस जो मात्र दरभंगा एयरपोर्ट से 10 किलोमीटर की ही दूरी पर है, इतना बेहतरीन जगह हम लोगों ने चयनित करके प्रस्ताव दिया था। लेकिन बीजेपी के वहाँ के जो सांसद हैं दरभंगा के और एक केंद्र मंत्री हैं, उनके दबाव में जो है जब टीम आती है, टीम खुशी से वापस जाती है, सब कुछ तय हो जाता है, लेकिन इनके राजनीतिक दबाव से वो स्वीकृत जो ज़मीन जो हम लोगों ने दिया था प्रस्ताव एक सौ इक्यावन एकड़ भूमि का एम्स का, उसको ये लोग रद्द कर देते हैं। और प्रधानमंत्री जी अपने भाषण में बोल रहे हैं कि इन्होंने खुलवा देने का काम किया है, इन्होंने तो रुकवाने का काम किया है। और हम आपको बता दें, उसके बाद भी जब इन लोगों ने रुकवाने का काम किया, ये भी नहीं बल्कि वो मिट्टी भराई का भी लगभग 300 करोड़ का मिट्टी भराई का जो टेंडर की प्रक्रिया भी हम लोगों ने शुरुआत कर दी थी, यानी जो ज़मीन को जो भरने की जो कार्रवाई होती है वो भी शुरुआत कर दी गई थी। उसके बाद जो है इन लोगों ने रद्द कर दिया। रद्द करने के बाद हमको जब सूचना मिली तो हमने खुद मंडविया जी से बात की और मंडविया जी ने कहा, हमने बात की भाई इसमें राजनीति जो है बीच में नहीं आना चाहिए, लोगों के भलाई के लिए है, दरभंगा के भलाई के लिए है, वहाँ के लोगों को आवागमन की सुविधा हो, जाने आने में दिक्कत ना हो, उसलिए ऐसा स्थल आप लोगों को हम लोगों ने दिलाने का काम किया और निःशुल्क। फिर भी मंडविया जी कहते हैं ठीक है, हम इस बात को देखेंगे। और आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री जी अगर इस तरह का बात बोल रहे हैं, वहाँ तो ये लोग रद्द कर रहे हैं एम्स को। और ये चिट्ठी जो है साफ तौर पे हमने 22/6/2023 को मंडविया जी को हमने ये पत्र लिखा था, जिसमें पूरी जानकारी जो है प्राप्त है। इस चीज़ को हम अभी अपने सार्वजनिक भी करेंगे, जो चिट्ठी हमने मंडविया जी को लिखने का काम किया। लेकिन इतनी बड़ी झूठ प्रधानमंत्री बोलते हैं कि खुलवा दिया है, तो कम से कम प्रधानमंत्री जी, आप सच्चाई से आपका कोई वास्ता नहीं है, आप केवल लोगों को भ्रमित करने का काम कर रहे हैं। बुला करके पूछे स्वास्थ्य मंत्री जी मांडविया जी से, भारत सरकार के, उनसे ये भी पूछे कि हम फोन किए थे कि नहीं किए थे, कि भाई जल्द से जल्द आपको हमने प्रस्तावित जो है प्रस्ताव दे दिया, सब कुछ कर दिया, हमारे बिहार राज्य सरकार ने नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में कैबिनेट से सब कुछ पास कर दिया, ज़मीन दे दिया, उसकी मिट्टी भराई का काम भी शुरू करवा दिया, फिर भी जो है आप जो है नकार दी। और अब आज के भाषण में हम सुने तो हमको बड़ा आश्चर्य लगा कि इस तरह की बातें प्रधानमंत्री कर रहा है देश की।
आखिर प्रधानमंत्री को ये इनपुट तो कोई बिहार के ही जो इनके
अब इनपुट दिया है नहीं दिया है, भाई प्रधानमंत्री बात तो ये तय है कि झूठ बोले, कोई भी कुछ बोल देगा वो मान लेंगे क्या? लेकिन उनको ये भी तो पता होना चाहिए ना। अब वैसे अमित शाह भी झूठ बोले थे, पूर्णिया का हवाई अड्डा खुलवा दिए, प्लेन आना जाना शुरू हो गया। और दूसरा झूठ ये बोल रहे हैं दरभंगा के बारे में, एम्स के बारे में। तो ये लोग केवल बीजेपी का मतलब बड़का झूठा पार्टी, ये लोग केवल झूठ और नफरत की राजनीति करते हैं।
आज प्रधानमंत्री जी जरूर बोले हैं कि एम्स हम खुलवा दिए वहाँ के लोगों के लिए, लेकिन आरोप तो आप पे लग रहे थे, नीतीश कुमार पे लग रहे थे कि आप लोग जान के नहीं चाह रहे हैं कि मिथिला का विकास हो, वहाँ पे एम्स खुले।
नहीं नहीं नहीं, आप देखिए ना, हमारा चिट्ठी है, सामने चिट्ठी है, ये सामने चिट्ठी है, कैबिनेट नोट है, एक सौ इक्यावन एकड़ निःशुल्क भारत सरकार को हम लोगों ने हस्तांतरण करने का काम किया। वहां से टीम आती है, सब कुछ हो जाता है, फिर बाद में पता चलता रिजेक्ट कर दिया उन लोगों ने इस प्रस्ताव को। और यही नहीं बल्कि हम लोगों का ये भी फैसला है कि जो डीएमसीएच है उसको भी हम लोग, जो दरभंगा मेडिकल कॉलेज है उसको राज्य सरकार अपने खर्चे पर जो है उसको फिर से हम लोग बनाने का काम करेंगे। तो हम लोग तो काम कर ही रहे हैं।
तेजस्वी जी, कैसे देख रहे हैं जिस तरीके से मणिपुर को लेकर पार्लियामेंट में हुआ, आज प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि अपोजिशन नहीं चाहती थी कि बहस हो, इसलिए वो लोग बाइकआउट किए और जो भी हो। क्या
नहीं नहीं नहीं, बेकार की बातें हैं। साफ साफ ऑपोजिशन की यही मांग थी कि भाई कमेटी बनाइए, सर्वदलीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में चलिए मणिपुर। प्रधानमंत्री जी आखिर क्यों नहीं गए? राहुल गांधी जी जा सकते हैं, विपक्ष की टीम जा सकती है, तो प्रधानमंत्री जी क्यों नहीं गए मणिपुर? और हालात को सुधरने के सुधरना चाहिए, बल्कि और बिगड़ता जा रहा है वहाँ के हालात। तो क्या उन्होंने एक्शन लिया, क्या किया? वो तो वीडियो जो है वो वायरल हुआ, तो आप समझ रहे हैं वहाँ के मुख्यमंत्री के ऐसी घटनाएं तो होती रहती है, कई मामले दर्ज है ऐसे, तो आप समझ सकते हैं क्या स्थिति होगी वहाँ की।
कल तक बीजेपी कह रही थी कि जो आप लोग जातीय जनगणना करवा रहे हैं कि भाई इसमें हमारा भी योगदान है, हम भी करवा रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में वो मना कर दिए।
अरे बीजेपी चाहे उत्तर प्रदेश, अरे भाई भारत सरकार ने ही जब मोदी जी ने मना कर दिया कि जाति जनगणना वो नहीं कराएंगे, तो उत्तर प्रदेश में तो स्वाभाविक है। ये बीजेपी के लोग यहाँ जो बिहार वाले हैं कहते हैं कि हम लोग चाहते हैं चाहते हैं, तो भारत सरकार भी बीजेपी के लोग जो है मना कर रहे हैं, प्रधानमंत्री जी ने मना कर दिया, अब जो है यूपी सरकार ने मना कर दिया, किसकी सरकार है? तो ये बीजेपी के लोग तो चाहते ही नहीं थे कि जातीय आधारित गणना हो, जो हम लोग सर्वे करा रहे हैं, ये लोग नहीं चाहते थे। वो तो कोर्ट का निर्णय आया है तो हम उसका फैसला का स्वागत करते हैं और काम जो है अपना शुरू है।
एक अंतिम सवाल, अगर आप लोग का अलायंस I N D I ये जो इंडिया है, जिसको प्रधानमंत्री घमंडिया भी बोलते हैं, क्या अगर ये 2024 में आती है तो क्या आप पूरे देश में इसके लिए कहेंगे जो भी वहाँ पे पीएम बनेंगे कि भैया जातीय जनगणना जो है पूरे देश में कराया जाए?
नहीं, होना ही चाहिए। और आपको ये भी पता होना चाहिए, जो पिछली बैठक हमारी बैंगलोर में जो हुई, जो हम लोगों ने बाकायदा जो रिटर्न स्टेटमेंट हम लोगों ने जो सार्वजनिक किया, उसमें बढ़ चढ़ करके ये बातें लिखी गई हैं। तो जाहिर सी बात है, और ये देश हित के बारे में था, जो बिहार के हित के बारे में था, जो हम लोग करा रहे हैं।
यानी आपकी सरकार आएगी तो जातीय जनगणना होगी पूरे देश।
होना ही है, तो सब लोगों ने एक्सेप्ट किया है ना। आप देख ही रहे, राहुल गांधी जी ने भी जो है कर्नाटका में बोला कि वहाँ कराएंगे। उसके बाद जो बैंगलोर में जो बैठक हुई इंडिया की, उसमें भी तय हुआ, जॉइंट स्टेटमेंट में भी बात रखा गया कि कास्ट सेंसस जो है होनी चाहिए।
एक अंतिम सवाल और है सर कि जिस तरीके से सदन में हमने देखा कि आपके परिवार को बिहार का नाम लिया गया, कहीं ना कहीं टारगेट किया गया,
अरे आपने बिहार को तो टारगेट किया ही जाएगा, तो बोला ही जाएगा, और हर तरीके से कोशिश ये लोग करेंगे। अपने जो इनके संवैधानिक जो एजेंसियां हैं उसका भी दुरुपयोग करेंगे, जांच एजेंसियां जो हैं उसका भी दुरुपयोग आने वाले दिनों में देखिएगा ये लोग करेंगे, अब बिहार में करेंगे, पक्का करेंगे, 110% करेंगे।
तो वो आप ही के खिलाफ करेंगे?
अरे भाई, किसी ऑपोजिशन के खिलाफ करेंगे, हमारे खिलाफ कर, हमारे खिलाफ कोई नई बात है। हम तो कहते हैं दफ्तर खोल लीजिए ना भाई, करते रहिए, हमको कोई फर्क पड़ रहा है, लेकिन हर लोगों को तंग करेंगे जो खिलाफ रहेंगे।